आंध्र प्रदेश के हरिकोटा से लॉन्च हुआ चंद्रयान तीन अब अपने अगले अहम पड़ाव, यानी कि चंद्रमा की ओर बढ़ चुका है। इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, यानी कि ISRO ने ये जानकारी खुद दी है। अनुमान लगाया जा रहा है कि करीब तेईस दिनों की यात्रा के बाद अंतरिक्ष यान चाँद की सतह पर लैंड करेगा। यान को 14 जुलाई को लॉन्च किया गया था। आपको बता दें कि चंद्रयान तीन ने 1 अगस्त को ही पृथ्वी के चारों ओर परिक्रमा पूरी कर ली। इसके बाद अब अंतरिक्ष यान चाँद तक की साढ़े तीन लाख किलोमीटर की यात्रा पर निकल चुका है। इसरो का कहना है कि लूनर-ऑर्बिट इंसर्शन यानी कि LOI की 5 अगस्त की योजना बनाई गई है। इसरो ने सोमवार आधी रात को उस समय एक बड़ी उपलब्धि हासिल की जब उसने चंद्रयान 3 को ट्रांसलूनर कक्षा में सफलतापूर्वक स्थापित कर दिया। इसरो ने ट्वीट किया है कि इस ट्रैक में एक सफल पेरिगी फायरिंग की गई। इसरो ने अंतरिक्ष यान को ट्रांसलूनर कक्षा में स्थापित कर दिया है। इसरो ने चंद्रमा की एक तस्वीर पोस्ट करते हुए कहा कि अगला पड़ाव चंद्रमा। उन्होंने कहा कि यान 5 अगस्त को चंद्रमा की कक्षा में पहुंचेगा और 23 अगस्त को चंद्रमा पर लैंड करेगा। आपको बता दें कि आधिकारिक यो ने जानकारी दी है कि लूनर इंजेक्शन सोमवार को रात 12 बजे से लेकर साढ़े बारह बजे के बीच किया गया। इसरो के अधिकारियों ने बताया है कि चंद्रमा, चंद्रयान 3 मिशन अपना तय कर्म कार्य से के हिसाब से काम कर रहा है और इसकी स्थिति एकदम ठीक है। 14 जुलाई को चंद्रयान 3 को लॉन्च व्हीकल मार्क 3 के जरिए अंतरिक्ष में भेजा गया था। संभावनाएँ जताई जा रही हैं कि करीब 40 दिनों के बाद चंद्रयान 3 चाँद के साउथ पोल के पास सॉफ्ट लैंडिंग करेगा। खास बात यह है कि इसके साथ ही देश के नाम दो और उपलब्धियाँ जुड़ जाएँगी। दरअसल चाँद की सतह पर उतरने वाला भारत चौथा देश होगा और साथ ही साउथ पोल के पास सॉफ्ट लैंडिंग कराने वाला पहला देश होगा। आपको बता दें कि बढ़ जाएगा चंद्रयान 3 का वेग। चंद्रयान 3 को औसतन डेढ़ लाख किलोमीटर की दूरी तय करने में करीब इक्यावन घंटे लगते हैं और पृथ्वी से चंद्रमा की औसत दूरी साढ़े तीन लाख किलोमीटर है। उम्मीद है कि ट्रांसलूनर इजेक्शन के बाद चंद्रयान 3 का वेग पेरिगी यानी कि पृथ्वी का सबसे निकटतम बिंदु की तुलना में करीब 5 किलोमीटर पर सेकंड बढ़ जाएगा और 23 अगस्त को चंद्रमा पर उतरेगा। आपको बता दें कि चंद्रमा की कक्षा तक पहुँचने के लिए कीर्तिमान भारत पहले ही 2008 में चंद्रयान 1 और 2009-19 में चंद्रयान 2 में रच चुका है, जिसमें वो चंद्रमा के चारों ओर एक सैटेलाइट भेजा जा चुका है। चंद्रयान 3 का सबसे अधिक महत्वपूर्ण काम चंद्रमा की कक्षा में पहुँचने के बाद का होगा।